तो दोस्तों अगर आप इलेक्ट्रिकल का काम करते हैं तो कभी ना कभी आप free dish setup box का repair जरूर किए होंगे। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि जो free dish setup box का पावर सप्लाई होता है उसके आउटपुट वोल्ट में अलग अलग तरह से यहाँ पर वोल्ट हमें मिलता है। जैसे कि इसमें पाँच वोल्ट मिलता है, चौबीस वोल्ट, बारह वोल्ट, तीन दशमलव तीन वोल्ट, इस तरह से वोल्ट मिलता है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि जैसे कि यहाँ पर पाँच वोल्ट मिलता है तो पाँच वोल्ट का काम क्या होता है, अगर पाँच वोल्ट न मिले तो क्या फॉल्ट आ सकता है, और इसके बाद ग्राउंड होता है तो ग्राउंड न मिले तो क्या फॉल्ट आ सकता है, और इसके बाद दोस्तों आता है तीसरे नंबर में चौबीस वोल्ट, तो चौबीस वोल्ट का काम क्या होता है और चौबीस वोल्ट हमारे setup box को ना मिले तो क्या फॉल्ट आ सकता है। और इसके बाद दोस्तों आता है बारह वोल्ट, तो बारह वोल्ट का काम क्या होता है और बारह वोल्ट अगर हमें हमारे मदरबोर्ड को setup box को ना मिले तो क्या फॉल्ट आ सकता है, इसके बारे में जानेंगे। और उसके बाद आता है थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट, तो दोस्तों थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का काम क्या होता है और यदि हमारे मदरबोर्ड को setup box को थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट ना मिले तो उस कंडीशन में क्या फॉल्ट आ सकता है, इन सभी voltage के बारे में हम इस video में जानने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel electrical search. तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट कर ही लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाँच वोल्ट का। तो दोस्तों पाँच वोल्ट का काम क्या होता है, तो दोस्तों पाँच वोल्ट का काम ये होता है कि इसमें जो मदरबोर्ड होता है, मदरबोर्ड में पाँच वोल्ट का जो सप्लाई जाता है वह आरएफ को जाता है। तो दोस्तों आरएफ कहाँ पर होता है मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ और आरएफ का काम क्या होता है उसे भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे कि आपने यहाँ पर देख सकते हैं मदरबोर्ड की यहाँ पर आप चार लीड देख रहे हैं, जिसमें का जो ब्लैक कलर का लीड आप देख रहे हैं दोस्तों वह आरएफ के लिए होता है। और आरएफ का यूज जो टीवी एंटीना से चलने वाले होते हैं उसके लिए यहाँ पर यूज किया जाता है। जैसे कि जो पुराने ज़माने का टीवी होता था ब्लैक एंड व्हाइट, उसमें अधिकतर आपने देखा होगा कि एंटीना से चलता है। तो उस टीवी को चलाने के लिए जो टीवी एंटीना से चलता है उसके लिए आरएफ का यूज किया जाता है। और मान लो कि दोस्तों इसमें पाँच वोल्ट की सप्लाई नहीं आता, आप कट कर देते हैं, तो उस कंडीशन में आप जो टीवी एंटीना से चलता है तो आप उसमें आरएफ के जरिए उसमें जो चैनल होते हैं, जो पिक्चर होते हैं उसे आप देख नहीं पाएंगे। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि जो पाँच वोल्ट की सप्लाई आता है पावर सप्लाई से उसका काम क्या होता है। अब इसके बाद बात करते हैं ग्राउंड का, जो दूसरे नंबर में आता है। तो दोस्तों ग्राउंड का अर्थ है नेगेटिव। तो दोस्तों जैसे कि नेगेटिव का काम क्या होता है, तो नेगेटिव का काम यह होता है कि मदरबोर्ड जो होता है उसमें सभी जगह नेगेटिव की सप्लाई दिया जाता है, यानी कि फैला हुआ रहता है। और दोस्तों मान लो कि नेगेटिव की सप्लाई वाले वायर को आप कट कर देते हैं या नहीं मिल रहा है, तो उस कंडीशन में आपका पावर, आपका जो setup box है वह वर्क नहीं करेगा, ना ही वह ऑन होगा। जैसे कि आपको पता है कि कोई भी Electronic डिवाइस होता है वह पॉजिटिव और नेगेटिव से चलता है, जो डीसी voltage से चलने वाला होता है। तो अगर उसमें नेगेटिव नहीं मिलेगा तो जाहिर सी बात है आपका जो डिवाइस है वह वर्क नहीं करेगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि जो नेगेटिव की सप्लाई, जो ग्राउंड की सप्लाई होता है उसका क्या महत्व होता है, क्या भूमिका होता है। तो अब इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं तीसरे नंबर का चौबीस वोल्ट का।
तो दोस्तों 24 वोल्ट का काम क्या होता है उसे आप समझ लीजिए। दोस्तों 24 वोल्ट का काम क्या होता है, जो चैनल होता है उसको स्कैन करने के लिए होता है। और कौन सा चैनल के, जैसे कि दोस्तों आप स्कैन करते हैं तो कोई कोई चैनल ऐसा होता है जो स्कैन नहीं हो पाता क्योंकि वह डिश टीवी का चैनल होता है। तो जो DTH होता है वह डिश टीवी का चैनल को भी स्कैन कर लेता है। तो दोस्तों अगर आपका 24 वोल्ट नहीं मिलेगा आपका मदरबोर्ड, तो उस कंडीशन में आप जो डिश टीवी का जो चैनल होता है उसे आप DTH में स्कैन नहीं कर पाएंगे। दोस्तों ये जो 24 वोल्ट होता है उसका काम यही होता है, आप समझ गए होंगे। तो दोस्तों अब इसके बाद हम यहाँ पर बात करेंगे चौथे नंबर में जो 12 वोल्ट आता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो पावर सप्लाई होता है उसका जो चौथा नंबर पॉइंट है वहाँ पर 12 वोल्ट आता है। दोस्तों 12 वोल्ट का काम क्या होता है हम आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर देते हैं। दोस्तों 12 वोल्ट का यहाँ पर काम होता है चैनल स्कैन करने के लिए और आपके जो setup box का सिग्नल के लिए होता है। क्योंकि दोस्तों अगर इसका जो 12 वोल्ट है वह मदरबोर्ड में जाता है और मदरबोर्ड से दोस्तों आपका जो एलएनबी होता है वहाँ पर सप्लाई जाता है, जिस कारण से आपका एलएनबी सैटेलाइट से चैनल स्कैन करता है और आपका setup box में सिग्नल आता है। दोस्तों मान लो कि इसमें 12 वोल्ट किसी वायर को आप कट कर देते हैं तो उस कंडीशन में आपका setup box में नो सिग्नल आएगा और आप कोई भी चैनल स्कैन नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि जो 12 वोल्ट होता है उसका काम क्या होता है और 12 वोल्ट की ना मिलने से आपका setup box में क्या फॉल्ट आ सकता है। अब दोस्तों इसके बाद हम बात करेंगे जो जो पाँचवें नंबर का, तो वो भी ग्राउंड ही होता है। तो हम उसको तो आपको बता चुके हैं, जो ऊपर से जो सेकेंड नंबर का दोस्तों होता है वह भी ग्राउंड होता है और नीचे से जो सेकेंड नंबर का होता है वह भी ग्राउंड होता है। हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पर। तो जैसे कि आप यहाँ पर देखें तो जो पावर सप्लाई होता है वह ऊपर से सेकेंड नंबर ग्राउंड होता है और नीचे से सेकेंड नंबर ग्राउंड होता है, यानी कि दोनों एक ही होता है। ग्राउंड का अर्थ है नेगेटिव, जो कि जो बोर्ड होता है उसमें नेगेटिव की सप्लाई जाता है। और दोस्तों तो लास्ट वाला जो वायर होता है उसमें 3.3 वोल्ट आता है। दोस्तों 3.3 वोल्ट का काम क्या होता है आप समझ लीजिए। तो दोस्तों 3.3 वोल्ट का काम होता है आपका setup box को ऑन करने के लिए। और दोस्तों अगर आपका setup box में थ्री वोल्ट 3.3 वोल्ट का सप्लाई ना मिले तो उस कंडीशन में आपका setup box ऑन ही नहीं होगा। तो दोस्तों इस तरह से इसका जो आउटपुट वोल्ट होता है उसका काम होता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस video में दी गई जानकारी पसंद जरूर आया होगा। और इसी तरह का video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। तो चलिए तो मिलते हैं।